हेलो दोस्तों, Steno Help PP में आप सभी का स्वागत है। आज का डिक्टेशन Danikjagran और हिंदुस्तान के एडिटोरियल से लिया गया है, जिसमें दोनों को हमने एक साथ सम्मिलित करा है। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करें और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। डिक्टेशन स्टार्ट करते हैं ठीक पाँच सेकंड के बाद। रेडी स्टार्ट। अयोध्या मामले में मध्यस्थता की मांग केवल इसलिए हैरान नहीं करती कि यह तब की जा रही है जब सुप्रीम कोर्ट इस मामले की दिन प्रतिदिन सुनवाई कर रहा है, बल्कि इसलिए भी करती है क्योंकि दोनों ओर से केवल एक-एक सदस्य ही आगे आए हैं। मुस्लिम पक्ष से सुन्नी वक्फ बोर्ड और हिंदू पक्ष से निर्वाणी अखाड़ा ने मध्यस्थता समूह से फिर से बातचीत करने का अनुरोध किया है। कहना कठिन है कि उनके अनुरोध पर सुप्रीम कोर्ट क्या मत व्यक्त करता है, लेकिन क्या यह अच्छा नहीं होता कि सुन्नी वक्फ बोर्ड और साथ ही निर्वाणी अखाड़ा उन सभी को अपने साथ लेते जो इस मामले में वादी प्रतिवादी की भूमिका में हैं। चूँकि बिना ऐसा किए मध्यस्थता की मांग कर दी गई, इसलिए यह अंदेशा होना स्वाभाविक है कि कहीं यह मामले को लटकाने की कोशिश तो नहीं है। इस अंदेशे का एक कारण यह भी है कि दोनों पक्षों के अन्य सदस्य ऐसी किसी मांग से अनभिज्ञता जता रहे हैं। कुछ ने तो नए सिरे से मध्यस्थता की जरूरत ही खारिज कर रहे हैं। स्पष्ट है कि जब तक दोनों पक्षों के सभी सदस्य मध्यस्थता की मांग नहीं करते तब तक उस पर गौर करने का कोई कारण नहीं बनता।
कम से कम मध्यस्थता की इस मांग के चलते अयोध्या मामले पर सुप्रीम कोर्ट में हो रही सुनवाई तो नहीं ही रुकनी चाहिए। वैसे भी इसकी संभावना कम ही है कि नए सिरे से मध्यस्थता के जरिए किसी सर्वमान्य नतीजे पर पहुंचा जा सकता है। ऐसा तो तभी हो सकता है जब दोनों पक्षों के सभी सदस्य न केवल फिर से मध्यस्थता के लिए तैयार हों, बल्कि उनके पास विवाद के हल का
कोई ठोस फॉर्मूला भी हो। फिलहाल बेहतर यही होगा कि आपसी बातचीत से किसी समाधान तक पहुंचने की इच्छा रखने वाले पहले किसी फॉर्मूले पर सहमति बनाने का काम करें। इस बीच सुप्रीम कोर्ट को अपना काम जारी रखना चाहिए। देश के किसी भी इलाके में हिंसा रोकने के प्रति भारत सरकार की सजगता और वहां के लोगों की सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई दोनों ही भारतीय लोकतंत्र की सदैव स्वागत योग्य विशेषताएं हैं।
इस देश की व्यवस्था विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका की संयुक्त जिम्मेदारी है। समय-समय पर ये तीनों एक दूसरे को प्रेरित, संशोधित करते रहते हैं और देश में संविधान के साये में लोकतंत्र प्रशंसनीय रूप से पलता आ रहा है। स्थापित व्यवस्थाओं के तहत ही सुप्रीम कोर्ट ने जम्मू कश्मीर की स्थिति के बारे में सरकार से दो सप्ताह में जवाब मांगा है तो यह स्वाभाविक है। कश्मीर में केंद्र सरकार की सावधानी के चालीस दिन बीत चुके हैं। इसमें कोई शक नहीं कि कोई भी व्यक्ति सुप्रीम कोर्ट में गुहार लगा सकता है। जम्मू कश्मीर के संबंध में केंद्र सरकार से असहमत लोग सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटा रहे हैं तो कोई आश्चर्य नहीं।
न्यायालय की मंशा स्पष्ट है, वह जम्मू कश्मीर से जल्द से जल्द सामान्य जिंदगी की बहाली चाहता है। केंद्र सरकार भी यही चाहती है और अब समय आ गया है जब जम्मू कश्मीर की सुलझी हुई सभ्य राजनीतिक आवाज़ों को सक्रिय होने का मौका दिया जाए। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता गुलाम नबी आज़ाद को अपने घर परिवार से मिलने जाने देने की इजाज़त इस दिशा में उठाया गया सराहनीय कदम है। स्टॉप। दोस्तों, यह हमने एडिटोरियल डिक्टेशन बोला है। अगर आपने इसे लिखा है तो इसका ट्रांसक्रिप्शन जरूर कीजिएगा और ट्रांसक्रिप्शन करने के बाद pdf ज़रूर मिलाएं। pdf आपको हमारे व्हाट्सएप और टेलीग्राम दोनों ग्रुपों में मिल जाएगी, जिनके लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है। All the best for exams. Thank you so much.